Good morning children. Today I will continue with the chapter number 6. Last video में हमने स्टूडेंट पेज नंबर 109 तक कंप्लीट किया था और 110 पेज नंबर ओमिट किया था। आज हम पेज नंबर 111 पर एमसीक्यू सॉल्यूशन करेंगे। Now see the first one. There are 482 step to the top of the temple. यानी जब आप टेंपल पर जाते हो, टेंपल में इस मंदिर पर जाते हो तो आप सीढ़ियाँ चढ़ते हो ना स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे वही बात हो रही है कि टेंपल पर ऊंचाई पर चढ़ने पर हमें forty eight, four hundred eighty two steps चढ़ने पड़ते हैं। आई कुड क्लाइम ओनली, लेकिन मैंने सिर्फ 200, क्लाइम मीन्स चढ़ना, मैंने सिर्फ टू, मैं सिर्फ 279 ही चढ़ सकता हूँ। Then how many more step I have to climb, तो मुझे और कितने स्टेप्स चढ़ने पड़ेंगे मंदिर तक पहुँचने के लिए। तो स्टूडेंट्स आपको क्या करना है, आपने मीन्स टेंपल पर चढ़ने के लिए इतने स्टेप्स है लेकिन आप इतने ही चढ़ सके, ठीक है। तो आपको क्या करना है, 482 में से माइनस करना है 279 को, तो आपको आपका आंसर मिल जाएगा 203। 2 में से 9 आप नहीं सब्ट्रैक्ट कर सकते क्योंकि ये स्मॉल है और ये बिग है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे 1 बोरो लेना है और ये नीचे वाली वैल्यू को साइड में लिखना है। अब 8 में से 1 यहाँ बोरो ले लिया, इट मीन्स 1 लेस हो गया यहाँ पे, तो ये हो गया 7। Now this one is cut the value. 12 में से 9 आप कट करोगे तो स्टूडेंट्स आपका बचेगा यहाँ 3 is remaining and 7 minus 7 करोगे तो 0, 4 में से 2 कट करोगे तो 0। तो आ गया हमारा B option 203। Question number 2, in school यानी एक स्कूल में देयर आर 674 स्टूडेंट्स। एक स्कूल है उसके अंदर कितने स्टूडेंट्स हैं, 674। आउट ऑफ देम मीन्स उसमें से 674 स्टूडेंट्स में से 327 आर गर्ल्स। टोटल इतने स्टूडेंट्स हैं उसमें से इतनी गर्ल्स हैं, इतनी लड़कियां हैं 327। What is the number of boys in the school, तो बाकी के कितने बॉयज होंगे स्कूल्स में, कितने नंबर ऑफ बॉयज होंगे स्कूल में। तो स्टूडेंट्स टोटल इतने स्टूडेंट्स में से इतनी गर्ल्स हम माइनस कर दे तो बाकी के हमें बॉयज़ मिल जाएंगे। तो हम वहाँ यहाँ पे यही करेंगे। 674 स्टूडेंट्स हैं हमारे, ठीक है, उसमें से 327 गर्ल्स हैं।
74 स्टूडेंट्स में से हमने 327 गर्ल्स माइनस करेंगे तो हमें बॉयज़ मिल जाएगा। तो यहाँ पे फोर में से सेवन कट नहीं हो सकता तो वन यहाँ बोरो लेंगे और ये फोर साइड में रखेंगे। सेवन में से वन यहाँ पे बोरो ले लिया तो ये लेस हो गया वन यहाँ पे तो ये हो गया सिक्स। फोर्टीन में से सेवन कट करो तो सेवन बचेगा स्टूडेंट्स। सिक्स माइनस टू करोगे तो it is four is remaining and six minus three करोगे तो थ्री is remaining. तो ये थ्री हंड्रेड फोर्टी सेवन हो गए हमारे boys. Our answer will be A three hundred forty seven. Now third one, what is the difference between the largest three digit largest three digit number यानी सबसे बड़ा three digit numbers and the smallest three digit number. सबसे बड़ा लार्जेस्ट मीन्स बड़ा थ्री डिजिट नंबर और सबसे छोटा थ्री डिजिट नंबर को आपको माइनस करना है। डिफरेंस पूछा जाए तो हमेशा आपको माइनस करना। लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर होता है हमारा 999। देखो थर्ड नंबर का सॉल्यूशन, लार्जेस्ट थ्री डिजिट का नंबर होता है यानी हमारा सबसे बड़ा नंबर होता है थ्री डिजिट में one two three, three digit हो गया 999। और स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर होता है हंड्रेड, छोटा नंबर थ्री डिजिट का होता है हंड्रेड। अब इसमें डिफरेंस पूछा है, ठीक है, इन दोनों के बीच में, बिटवीन मीन्स बीच में डिफरेंस हमें फाइंड करना है यानी अंतर फाइंड करना है। तो हम इसे माइनस करेंगे तब हमें डिफरेंस मिलेगा। नाइन में से जीरो माइनस करोगे तो नाइन, नाइन में से जीरो माइनस करोगे तो नाइन, नाइन में से वन माइनस करोगे तो इट इज एट। तो our answer will be D eight hundred ninety nine. तो आप यहाँ पे टिक करोगे एट हंड्रेड नाइन्टी नाइन थर्ड में। फोर देखो, there were eighty six sweets in box. एक बॉक्स में एट एटी सिक्स स्वीट्स है, एटी सिक्स स्वीट्स हैं एक बॉक्स के अंदर। इन पिकनिक, पिकनिक में forty eight sweets were eaten, eaten means खा लिए। तो पिकनिक गए थे उसमें टोटल स्वीट्स थे, मिठाइयाँ थी एटी सिक्स और उसमें से फोर्टी एट मिठाई, स्वीट्स मीन्स मिठाई खा ली उनने इतनी। तो which expression show how many sweets are left. अब स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया था प्रॉब्लम सम में कि जो लेफ्ट शब्द आता है तो हम क्या करते हैं, सब्ट्रैक्शन की साइन लगाते हैं और सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो आपको यहाँ पे पूछा है क्या एक्सप्रेशन आएगा, प्लस का, मल्टीप्लाई का या माइनस का या डिवाइडेड का। तो यहाँ पे लेफ्ट पूछा है, इतने में से इतने आप खा लोगे तो बाकी के रिमेनिंग कितने बचोगे, बचेंगे। जब आप माइनस करोगे तब आपको पता चलेगा ना। तो 86 माइनस फोर्टी एट, ठीक है, यहाँ लेफ्ट पूछा है और इसमें से इतने खा लिए तो इट मीन्स यहाँ पे माइनस आएगा। Answer will be C. Fifth one, find the difference between Seven hundred thirty nine and four hundred ninety eight, इन दोनों के बीच में आपको डिफरेंस फाइंड करना है, तो इसमें से आपको ये सब्ट्रैक्ट करना है, डिफरेंस पूछे तो आंसर आएगा two hundred forty one. See देखो मैंने इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर रही हूँ, थ्री में से नाइन सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता तो वन यहाँ पे बोरो लूँगी और ये थ्री को साइड में पुट करूँगी, ये कट हो जाएगा। सेवन में से वन यहाँ बोरो लिया, it means यहाँ पे वन लेस हो गया। सिक्स, नाइन में से एट गया वन, थर्टीन में से नाइन जाएंगे तो स्टूडेंट्स कितने बचेंगे, फोर। सिक्स में से फोर गया तो two. Our answer will be two hundred forty one. Okay, ये हो गया two hundred forty one. Six, one hundred ninety eight less than six hundred eighty nine is, यानी इसमें से लेस देन करना है, लेस देन मीन्स माइनस करना है, ठीक है। तो बड़ी वैल्यू में से आपको स्मॉल वैल्यू को लेस देन करने का, तो इसमें से इसको माइनस करेंगे तो आपका आएगा C four hundred ninety one. Okay, मैंने यहाँ पे सब्ट्रैक्ट किया है सी, नाइन में से एट गया तो वन बचा, अब एट में से नाइन नहीं जा सकता तो वन यहाँ पे बोरो लिया तो ये हो गया एटीन, और वन यहाँ पे बोरो लिया तो इसमें सिक्स में से वन यहाँ गया तो ये हो गया फाइव। एटीन में से नाइन सब्ट्रैक्ट करोगे तो नाइन, फाइव में से वन कट करोगे तो four, four hundred ninety one is your answer. Six का C. Seven, if blank and blank और बीच में प्लस की साइन किया इज इक्वल टू हंड्रेड, यानी ऐसी कौन सी वैल्यू है जिसको ऐड करने पर हंड्रेड बनते हैं, एंड ब्लैंक एंड ब्लैंक बीच में माइनस का साइन दिया है इज इक्वल टू ट्वेंटी, तो ऐसी कौन सी वैल्यू है जिसको ऐड करने पर हंड्रेड बनते हैं और माइनस करने पर ट्वेंटी आता है, then the value of blank and blank are. तो स्टूडेंट्स आप इस वैल्यू में से देखोगे तो सेवेंटी प्लस थ्री करोगे तो हंड्रेड आएगा, लेकिन सेवनटीन में से आप थर्टी माइनस करोगे तो ट्वेंटी नहीं आएगा, तो ये नहीं होगा। एटी यहाँ पे ऐड करोगे तो भी हंड्रेड नहीं होगा, तो ये भी नहीं आएगा और ये भी नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी है तो यहाँ पे ट्वेंटी है तो दोनों एक जैसा नहीं हो। अब यहाँ पे सिक्सटी और फोर्टी आएगा, डी ऑप्शन आएगा, क्योंकि सिक्सटी प्लस फोर्टी को ऐड करोगे तो हंड्रेड बनता है। ओके, और सिक्सटी में से आप माइनस फोर्टी करोगे, सिक्सटी में से माइनस फोर्टी करोगे तो ट्वेंटी आएगा। Then the value of sixty and forty are our answer. Okay, आपको स्टूडेंट्स ये सारे एमसीक्यूज पहले क्वेश्चन लिखोगे, इसमें भी टिक आउट करने और क्वेश्चन लिखोगे उसके नीचे उसका सॉल्यूशंस लिखोगे। मैं यहाँ से इसका आपको पिक्चर सेंड करूँगी, पहले क्वेश्चन लिखोगे फिर उसका इस तरीके से सॉल्यूशन करोगे, आपको आपकी नोट्स में राइट डाउन कर देना है। Okay, now take care all of you, bye bye, stay at your homes and be healthy.